नमस्कार, Ajit वेब टीवी देख रहे सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ विकास सचदेवा। आज बात करेंगे जो पिछले दिनों हाल ही में एक रिपोर्ट आई एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स यानी एडीआर की रिपोर्ट, जिसमें बताया गया कि हमारे देश के मौजूदा जो लोकसभा और राज्यसभा सदस्य हैं, जो सांसद हैं, मेंबर पार्लियामेंट हैं, उनमें से 40% जो सांसद हैं उन पर आपराधिक मामला दर्ज है। या हम यूं भी कह सकते हैं कि 40% जो हमारे सांसद हैं वो कहीं ना कहीं दागी हैं। क्या यह जायज है? यह प्रश्न हम अपने आप से पूछें। जिनको हम वोट देते हैं, जिनको हम निर्वाचित करते हैं, क्या उनकी पृष्ठभूमि आपराधिक हो, क्या यह जायज है? 40% जो मौजूदा सांसद हैं उन पर आपराधिक मामले दर्ज हैं, लेकिन इसके साथ ही 25% ऐसे सांसद हैं जिन पर बहुत गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं। आपको बता देते हैं कि जो एडीआर ने अपना विश्लेषण किया, जो एनालिसिस किया, वो 766 कुल सांसदों में से सात सांसदों पर किया, उनके बारे में पूरी जानकारी इकट्ठा की। और आपको बता दें कि सात में से 306 ऐसे मौजूदा सांसद हैं जिन पर आपराधिक मामले दर्ज हैं और सात में से एक सौ चौरानवे यानी कि 25% ऐसे सांसद हैं जिन जिन पर गंभीर आपराधिक मामले दर्ज हैं, जिन पर एफआईआर दर्ज है, जिनकी जो बैकग्राउंड है वो क्रिमिनल है, जो क्रिमिनल बैकग्राउंड से आते हैं। तो आपको बता दें कि इन सांसदों पर जो मामले दर्ज हैं उनमें हत्या, हत्या का प्रयास, अपहरण या महिलाओं के खिलाफ अपराध, ये सभी मामले इनके खिलाफ दर्ज हैं। और आपको थोड़ी सी जानकारी देना चाहेंगे कि जो केरल राज्य है, केरल से कुल 29 सांसद हैं, जिनमें से 23 सांसदों के खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज हैं। उसी तरह बिहार के 56 सांसद हैं, जिनमें से इकतालीस, 41 सांसदों के खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज हैं। महाराष्ट्र के पैंसठ में से सैंतीस, तेलंगाना के 24 में से 9 और दिल्ली के 10 में से 5 सांसदों के खिलाफ क्रिमिनल बैकग्राउंड होने की वजह से आपराधिक मामले दर्ज हैं। इसी तरह से अगर पार्टियों की बात की जाए, राजनीतिक दलों की बात की जाए, तो हम आपको बता दें कि इस वक्त जो सत्ताधारी पार्टी है केंद्र में जिनकी सरकार है भारतीय जनता पार्टी, उनके तीन सांसदों में से एक सौ उनतालीस सांसद ऐसे हैं जिनके खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज हैं अपने अपने क्षेत्रों में या अपने अपने क्षेत्रों के थानों में उनके खिलाफ क्रिमिनल केस दर्ज हैं। इसी तरह से कांग्रेस के इक्यासी, इक्यासी सांसदों में से तैंतालीस, तिरतालीस सांसदों के खिलाफ जो आपराधिक मामले दर्ज हैं। तृणमूल कांग्रेस के 36 में से 14, राष्ट्रीय जनता दल जिनके अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव हैं और तेजस्वी यादव हैं, उनके 6 में से 5 और आम आदमी पार्टी के 11 में से 3 सांसद ऐसे हैं जिनके खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज हैं। तो जनता जो है बहुत विश्वास के साथ, बहुत ही विश्वास करके, भरोसा करके अपने सांसद को, अपने नेता को चुनती है। लेकिन क्या ये जायज है कि जिस तरह से सांसदों के खिलाफ क्रिमिनल बैकग्राउंड होने की वजह से उनके खिलाफ केस दर्ज हैं और जनता को इसकी जानकारी भी नहीं होती, तो क्या ये जायज है कि उनको संसद में बिठाकर उनसे जनता की सेवा के का की अपेक्षा की जाए? ये तो बात हो गई अब हमारे सांसदों के बारे में जिनके खिलाफ आपराधिक केस दर्ज हैं। अब बात की जाए भारत की, भारत के लोग बहुत मेहनती हैं, भारत के लोग बहुत उत्साहवर्धक हैं, अपने काम से वो आगे बढ़ सकते हैं। उन्होंने ये करके भी दिखाया। इसका एक जीता जागता उदाहरण आप सभी के सामने है जो हाल ही में दिल्ली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन संपन्न हुआ। जी हाँ, भारत ने बहुत सफलता के साथ बहुत ही आ, अच्छे तरीके से इस शिखर सम्मेलन की मेजबानी की। इस शिखर सम्मेलन की जो सफलता के पीछे आखिर राज क्या है, ये आपको बता दें कि एक तो अफ्रीकन यूनियन को जी ट्वेंटी की सदस्यता दी गई और उस सदस्यता के लिए भारत की ओर से प्रस्ताव किया गया। तो भारत की ओर से ये प्रस्ताव करना, रंगभेद नीति से ऊपर उठकर उनको अफ्रीकन यूनियन को उसका सदस्य बनाना, ये भारत के लिए एक बहुत बड़ी अचीवमेंट थी, बहुत बड़ी सफलता रही। इसके अलावा आपको बता दें कि जी शिखर सम्मेलन जो नई दिल्ली में हाल ही में संपन्न हुआ, उसमें विश्व के तैतालीस, फोर्टी थ्री लीडर्स जो नेता हैं, चोटी के नेता, वो शामिल हुए, जिसमें 20 राष्ट्र अध्यक्ष थे, नौ ऐसे थे जो गेस्ट कंट्रीज के रूप में जिनको बुलाया गया था, अतिथि देशों के राष्ट्र अध्यक्ष थे। और उसके अलावा विश्व की जो प्रमुख एजेंसीज हैं, जैसे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, वर्ल्ड बैंक है, या और अदर्स जो हैं हमारे पास, जो विश्व की जो एजेंसीज हैं, उन एजेंसीज के जो नेता हैं वो चौदह थे। तो अब तक की जी ट्वेंटी की अगर ये एकत्रता कही जाए तो अब तक की सबसे बड़ी एकत्रता रही है और अब तक सबसे ज्यादा जो विश्व के नेता हैं, चोटी के नेता, वो एक साथ एक जगह पर इकट्ठे हुए। इसके अलावा जो सबसे बड़ी सफलता जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की रही वो रही दिल्ली घोषणा पत्र। जी हाँ, दिल्ली घोषणा पत्र सर्वसम्मति से पास हुआ। सर्वसम्मति से सभी देशों ने इस पर अपनी हाँ में हाँ मिलाई और अपनी मोहर लगाई। हालाँकि अक्सर कई शिखर सम्मेलनों में यह देखा गया है कि घोषणा पत्र को डिजाइन करते वक्त या घोषणा पत्र को ड्राफ्ट करते वक्त कोई ना कोई मतभेद सामने आ जाते हैं और कई बार इस तरह से हो जाता है कि वो मतभेदों की वजह से वो जो घोषणा पत्र है वो बीच में ही रह जाता है, जारी नहीं हो पाता। लेकिन इस बार भारत की धरती पर जिस तरह से चीन के राष्ट्रपति ने अपना बिल्कुल ऐन मौके पर दौरा रद्द करके वहां के प्रधानमंत्री को भेजा, रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन भी वहां शिखर सम्मेलन में भाग लेने नहीं आए, उनकी ओर से भी वहां के प्रधानमंत्री को भेजा गया। तो जो रूस जो कि यूक्रेन के साथ युद्ध कर रहा है और चाइना जो कि भारत के खिलाफ हर वक्त थोड़ा कुछ ना कुछ षड्यंत्र करता रहता है, वो दोनों देश अपने अपने माइंडसेट के हिसाब से आए थे। लेकिन भारत की कूटनीति की सफलता इसी में रही कि उन्होंने इस घोषणा पत्र को इस तरीके से डिजाइन किया कि वो सभी देशों ने उस पर सर्वसम्मति जाहिर की। तो ये था आज का कार्यक्रम। इसी तरह Ajit वेब टीवी से जुड़े रहिए। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। नमस्कार।